हाई फ्रेंड्स आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं डाक्टर सुबोच चन्सिंग को जीएस एमपी क्लिनिक आइंड निव चैनल के अंतरगत मुह का अंदर में एक तरह का यानि जीव के नीचे मुह के अंदर में जीव के नीचे में थोड़ा उठा हुआ आपको बहुत सारा मांस का लुथरा यानि यह आपको बहुत लोग जीव का मसा मुह में अंदर के मसा के नाम से जानते हैं लेकिन वो मसा नहीं है और कितने लोग को यह डर रहता है कि क्या यह मुह का जो मसा आम भासा में कहते हैं क्या वो केंसर है तो सबसे पहले हम चार्चे करेंगे कि इस बिमारी का क्या नाम है तो इस बिमारी का नाम है रैनुला म्यूकोसील आप देख सकते हैं रैनुला म्यूकोसील इसको मेडिकल के भासा में इस बिमारी का नाम है रैनुला म्यूकोसील सील का मतलब है जिस तरह से हाइड्रोसील यानि आप इसको कमन भासा में समयते हैं कि हाइड्रोसील आपका बहुत जो बड़ा हो जाता है पानी उसमें भड़ जाता है ठिक उसी तरह से रैनुला में भी म्यूकोस का जमाव हो जाता है जमने के कारण आपको यह फुला फुला लगता है और भोजन को पचाने में और भोजन को मुलाइम करने के लिए आपका लार लार निकलता है जिससे स्लेवरी ग्लेंड कहते हैं जिससे लार बनता है और उसको सपोर्ट करने के लिए छोटे छोटे ग्लेंड आपको एजीव के नीचे साइड में भी रहते हैं और उन में म्यूकस किसी कारण से चोट लगने कारण से या वहां का किसी प्रकार का और पेट संबंधी बिमारी होने के वज़े से किसी कारण से लारवार नहीं निकल पाता है तो वहां एक तरह का गाठ बनने लगता है सिष्ट बनने लगता है जिसे आपको रैनिला म्यूकसील कहते हैं आप सर्च करिएगा तो आपको आज आएगा रैनिला म्यूकसील के नाम से और इसमें एक मात्र बताए यता है सरजरी ही से ठीक हो पाता है सर्जरी उपाय है तो सर्जरी इसकी तो जटिल है और कई लोग इसे कराना नहीं चाहते हैं सर्जरी कितना सफल है यह तो बाद की बात है और होमीपैसिक दवा में खूजा और यह आपको एसिद नाइट्रिक और जो भी जिनको सिम्टम के अंसार दिखाई देता है वह इसे दवाच चलाते हैं मासा समझकर अधिकतर लोग वाट्स मासा समझकर से थुजा लोग देते हैं लेकिन आपका सही सब्सका है रैनुला म्यूकोसील तो आज के खास वीडियो में हम बताएंगे कि यह तो कैंसर नहीं है लेकिन ऐसा नहीं है कि कैंसर का तरफ पे नहीं जाता ह हमने जिस मरीज का ठीक किया था एक बच्चे का लाइफ किया था एक साल का समय तो लगा लेकिन बच्चे बिलुकूर पिला हो चुका था खाना भी नहीं खा पता था यह रैनुला के ओज़स से खाने में आपको प्रोब्लेम हो सकता है कई मरीजों को सुरुआती दोर में द प्रिमारी जादर दिन तक आपके मुह के अंदर में रहज गया रैनुला तो आपको कैंसर हो सकता है और कईयों का कैंसर होते हुए हमने देखा भी है और आपको लगता है कि साइद कैंसर हुआ है कि नहीं तो घर बैठे आप एक मिनट में बीना किसी खर्च का आप जान सकत है कि आपका कैंसर का लक्षन आया है कि नहीं आया है सीधे आपको मुह में फिंगर को डालिए अगर पूरा जितना मुह खुलना चाहिए उतना खुलता है तो आपको समझनी चाहिए कि लगभग आपको कैंसर नहीं है अगर ये दो अंग्रेक ज़्यादा नहीं खुलता है यानि मुह पूरा एकदम धाका की तरह धाका छेटी जो होता है आप समझ रहे होंगे पूरा मुह खुल जाए तो आपको कैंसर आपको समझनी चाहिए के नहीं है अगर ये आपको लग रहा है कि मुह कम खुल रहा है तो उसको कैंसर होने की संभावना जादे रहती है इसका बायोपसीट टेस्ट करवा सकते हैं और इसका सम्माने जांचाप का सिटीए स्केन, एमराई, अल्टरा साउंड के दुवरा आप जान सकते हैं और इसकी जांचा आपको करा लेनी चाहिए और इसके पई और पहलू हो सकते हैं विस्त्रीत लेकिन मेरा आज का वीडियो बनाने का मकसद है कि रैनुला का यह चीज नीचे के पर्षन में भी फूला फूला आपको हो सकता है यह आपको फूल सकता है रैनुला में यह नीचे लटका हुआ कई पर्षन में आपको देख सकते हैं सबस्क्राइब कनी सबस्क्राइम उनकी जनकाई रहती है लेकिन physician हम लोग हैं तो हम लोग को बिमारी को कैसे ठीक करना है इसकी training रहती है इसकी परहाई रहती है तो बहुत सारे मरिज्यों का हमने देखा है कि short term में आपका ये फाइदा तो नहीं करता है लंबे समय तक treatment लेने के दोरान और इसमें होमियपैथिक ही दवा कारगर है रेनुला का उपचार हंडिट परसंट आपका हो जाएगा बसरते की आपको इसमें थोड़ा कुछ भी परहेज नहीं करनी है लेकि तेल मसाला बजार का खाना से आप प्रहेज कीजिए विटामिन सी फल फूर्ट लेना शुरू कीजिए काजू की समय से सब सुरू कीजिए कई लोग गुट का पान मसाला तिरंगा खाते हैं तो उनको तो कैंसर पुरा पुरा बढ़ने के संभावना रहती है लेकि इसमें है कि जो बीरी पान गुट का सिगरेट नहीं भी खाते हैं उनको भी हो जाता है पेट के गरवरी के उयसे नुट्रिशन नहीं मिलने के उयसे कभी कभी चोट भी लग जाएगा जीब से तभी भी आपको इस बीमारी हो सकता है रैनुला मुकोसील के नाम से आ जाएगा और जो प्लेन रहता है जो यह आपको प्लेन थुरह थुरह रहता है हलका तो तो माउथ अलसर बोलता है उसमें मर्क सोल बोरेक्स होमिपेथिक दवा लोग देते हैं तो उसे आपका ठीक हो जाता है लेकिन रैनुला एक अलग चीज है करने के बाद ही सौफ परतिसर ठीक हो जाता है तो कई मरीजों का अक्षार पोन आया करता है ज्यादेतर मेरा फीडियो लेप्रोसी कुछ रोग पर ही आता है लेकिन रोगी के रिक्वेस्ट पर हमने इसको इस पर भी हमने एक वीडियो दो वीडियो हमने डालना शुरू कर पढ़िया है हम देखतर हैं हैं कि बहुँ जादे लोग पीरित हैं मनावता का सेवा करना ही चिकिस्टा कहलाता है तो इसकी जनकारी पहले आपको जनकारी जगरुकता फैलानी चाहिए लोग इसके बारे में जाने लोग समझता ही नहीं कि हाय क्या और हाय तो इस पर कई कोई वीडियो मिलता है तो इंग्लिस मेडियम में आपको डॉक्टर लोग बात करते हैं जिसे की मरी समझ नहीं पाते हैं कि हाय क्या तो आप क्य आज इसका स़र्च करेंगे रेनुला मुकोसील रेनुला आरे ये यू एले सकते हैं वसर्ते कि आपको घबरानी नहीं चाहिए केंसर का रूप यह नहीं है लेकिन ऐसा पूरा-पूरा हम ये भी नहीं को सकते हैं कि अंसर में बदले में जादा देरी नहीं भी लगेगा तो इसलिए साउधान रहे हैं और बजार का तेल मसाले बहुत लोग क्या करते हैं कि सुबह में घर का नास्ता छोर करके बजारू खाना पसंद करते हैं जलेवी से जो राउंड होता है और क्या बोलता है और कई तरह का फास्टफूड मार्केट में मिलता है छोला भटूडा चोमिग्घ बजार का चाय बजार का लंगलती आनि बजार का हुर čीज खाने के आप आधि हो गए है तो ऐसे लोगों को ये बिमारी पकरने का चांस रहता है और जिनकी घर की ग्रिहनिया यानि ग्रिहनिया जो है घर के जिसे लक्षमी कहते हैं आप बहुत लोगों ने हाउस इंजिनियर कर रहे हैं हाउस वाइप हैं पत्नी हैं वहन हैं कोई भी हो सकता है थुरा सा अगर वो ल तो सकहारी खाना ठानी चाहिए फाल फूरस लेनी चाहिए टेटस लेनी चाहिए ज्यादा से अपने घर का अगर पिरा ले पिराई करा ले कोल्हों में मसीन में तो ओ जादे आपको कारगर रहता है और इसके बाद में फल फूर्च लेते रहें और होमियोपेथिक दवा आप लिजिएगा तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि आपका बिमारी हंडेट परसेंड ठी सकता है और धीर-धीर के तरह बढ़ सकता है कोई भी गाठ या गिल्टी शरीर में कहीं पर भी हो तो आप इसके बारे में समझ सकते हैं तो आपको किसी भी तरह का रेनुला समंदित मुह का एरिया में किसी भी तरह का घाव क्यों नहों यदि आप तमाम तरह के चिक्षक करा लिये हो बड़े से बड़े डॉक्टर से भी दिखा लिये हो यदि आपका ठीक नहीं होता है अपने डॉक्टर के इलाज से अपसंतुष्ट नहीं है तो हमरा भी सलाह आप ले सकते हैं यदि हमरा आपको सलाह चाहिए तो मेरा 233 पर आप राए ले सकते हैं जाता तर वीडियो मेरा कुछ ट्रोग पढ़ाता है फैलेरिया पढ़ाता है एन नई वे समंद्री कोड़ समंद्री आता है लेकिन परसानी को देखते हुए आपके रिक्वेस्ट को देखते हुए हमने फैसला किया है कि रेनुला पर ज्यादा Ur inadamms के प्रीत मरीज को निधान मिन सके यह बीमारी और इंप्रोटेंट इसलिए हो जाता है कि खाने पीने में हमेशा रूची को बिगार देता है मन हमेशा रुगी का हमेशा ऐ संकीत रहता है सोचते रहते हैं सायसे कैंसर तो नहीं हो गया इस भराम को इस डर को मिचाना ज हाइपी इंडिया और हिल्दी इंडिया बनाने के लिए इन सब बातों के भी चार्चा कहोनी चाहिए हमारे चैनल से विश्वास दिलाते हैं बड़ी बीमारी हो छोटी बीमारी हो हम अपने अंजाज में जिसे सरल भासा में बहुत सारे लोग हिंदी भासी हैं उनके लिए खा बास बीडियो बनाते हैं ताकि अपने बीमारी को समझ सके और अपने बीमारी का नीदान सही सही जान सके और परसानी से बचे रहे हमें चैनल में बनाने का मुखुदे से ही है हमें आसा है कि मेरा वीडियो आप लोगो पसंद आया होगा यदि पसंद आया है तो लाइक से सब्सक्राइब करना न भूले सेर करना भी न भूले जय हिन जय भार